फुल स्क्रीन का ऑप्शन आपको यहाँ पे टॉप पे देखने को मिल जाएगा। जैसे ही हम फुल स्क्रीन पे क्लिक करते हैं तो जो भी हमारा हमने कस्टमाइज़ किया होगा मल्टीपल डिस्प्ले पे, तो वो आउटपुट जाने लगेगा। जैसे मान लीजिए हमने प्रीव्यू का किया होगा तो प्रीव्यू पे आएगा, इनपुट पे किया होगा तो इनपुट का आउटपुट हमारे मल्टीपल स्क्रीन पे दिखाई देने लगेगा। मल्टीपल कहें कि हमें मल्टीपल डिस्प्ले पे दिखाई देने लगेगा। तो चलिए हम इसका कस्टमाइज़ देखते हैं, कैसे कस्टमाइज़ करते हैं, कैसे हम उस पर प्रॉपर सेटिंग उसका पूरा प्रॉपर हम देखने वाले। क्लिक करेंगे, सेटिंग क्लिक करने पे आउटपुट एन डी आई जो दिख रहा है इस पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख रहे हैं कि हमारा प्रीव्यू जो सेट है यहाँ पे आप कस्टमाइज़ करके सेट कर सकते हैं। जैसे हमें इनपुट का दिखाना है तो यहाँ पे इनपुट पे हम सेलेक्ट कर देंगे, इनपुट वन टू थ्री करके। प्रीव्यू का दिखाना है तो यहाँ पे प्रीव्यू का ऑप्शन दिखाई देगा, प्रीव्यू को भी हम सेट कर सकते हैं। यहाँ पे आउटपुट का दिखाना, आउटपुट तो डिफ़ॉल्ट रहता ही है, हम चलिए प्रीव्यू का दिखाते हैं आपको। प्रीव्यू पे यहाँ पे हम सेट कर देंगे तो यहाँ पे हम ओके करते हैं। ओके करने के बाद यहाँ पे जैसे फुल स्क्रीन हम करते हैं ये हमारा दिखाई देने लगेगा। तो हमने यहाँ पे सेटिंग में जा कर के एक पे ही सेट किया है तो यहाँ पे हमारा फुल स्क्रीन दिखाई दे रहा है आप लोगों को दिखाने के लिए। तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए हमें डिस्प्ले टू पे दिखाना है तो हम कैसे सेटिंग करेंगे उसके लिए भी है। तो यहाँ पे हम सेटिंग पे सेम चलेंगे। सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको शॉर्टकट में यहाँ पे डिस्प्ले का ऑप्शन मिल जाएगा। ये डिस्प्ले अभी देख रहे हैं वन पे जो हमारा यहाँ पे पहला डिस्प्ले है जो कि मॉनिटर है इस पे दिखाई दे रहा है। अगर सेकंड वाले मॉनिटर पे आपको देखना है तो यहाँ पे सेकंड वाले पे सिलेक्ट कर लेना है। सेकंड वाले पे जैसे सिलेक्ट करके ओके करेंगे तो आपके सेकंड वाले डिस्प्ले पे जाने लगेगा। तो आप अपने अनुसार से इसे सेट कर लीजिएगा। ध्यान रखिएगा आप कैसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं उसका सेटिंग दूसरा है। तो यहाँ पे जैसे हमने इस पर सेट कर लिया, सेट करने के बाद यहाँ पे आपको आउटपुट दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हम फुल स्क्रीन को हटा देते हैं। आपको यहाँ पे आ जाना है अपने डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे आने के बाद यहाँ पे आपको माउस से राइट क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको डिस्प्ले की सेटिंग मिलेगी। डिस्प्ले की सेटिंग यहाँ पे देख रहे हैं कि दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे हमने जो कि मल्टीपल डिस्प्ले कनेक्ट नहीं किया है यहाँ पे, इस वजह से यहाँ पे बॉक्स बॉक्स नहीं दिखाई दे रहे हैं। अगर हमने मल्टीपल डिस्प्ले कनेक्ट किया होता तो यहाँ पे एक दो तीन चार जितने भी डिस्प्ले आपने कनेक्ट किया होगा यहाँ पे नाम दिखाई शो करने लगता, वन टू थ्री फोर करके यहाँ पे आइडेंटिफाई का भी ऑप्शन आने लगता। तो आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ पे जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे डुप्लीकेट करना होगा तो यहाँ पे डुप्लीकेट कर सकते हैं। आप लोग कमेंट जरूर करिएगा कि आपको यह वीडियोस कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.